सरल आकृतियों के घेरे, भाग तीन boundary of simple shapes part three. आज हम जानेंगे कि आकृतियों में किनारे की संख्या और उनके घेरे की लंबाई के बीच क्या संबंध होता है।
रेयांश, आज मैं खेत के घेरे पर लगाने के लिए तार लेने जा रहा हूँ। तुम्हारे चाचा भी अपने खेत के घेरे पर तार लगाना चाहते हैं। अपने खेत के घेरे का माप हमने कल ले लिया था। अब तुम चाचा के खेत के घेरे का माप भी ले लो, फिर दोनों खेतों के लिए साथ में तार ले आएँगे।
ठीक है, आप मुझे उनके खेत की आकृति और सभी किनारों की माप बता दीजिए।
ये देखो, मैंने पहले से ही उसी पेपर पर बना दिया है, जिस पेपर पर हमारे खेत का माप हमने कल निकाला था।
ठीक है, मैं चाचा के खेत के घेरे की लंबाई आपको बताता हूँ। इसमें तो चार ही किनारे हैं। इसका मतलब इसका घेरा हमारे खेत के घेरे से कम ही होगा। पंद्रह और बीस होते हैं पैंतीस मीटर। पैंतीस मीटर में बाईस मीटर जोड़ने पर हुए सत्तावन मीटर। और जब सत्तावन मीटर में तेरह मीटर जोड़ा जाएगा तो उत्तर आएगा सत्तर मीटर। पापा, चाचा के खेत की लंबाई है सत्तर मीटर।
दिखाओ जरा,
ये लीजिए। एक मिनट।
क्या हुआ?
मुझसे जोड़ने में कोई गलती हो गई है शायद। हमारे और चाचा के खेत के घेरे का नाप एक ही आ रहा है।
लाओ मैं चेक करता हूँ। नहीं रेयांश, कोई गलती नहीं है। तुम्हारा जोड़ एकदम सही है।
तो क्या इसका मतलब हुआ कि दोनों खेत के घेरों का माप एक समान ही है?
हाँ,
लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है?
क्यों नहीं हो सकता?
दोनों खेतों की आकृति अलग-अलग है, फिर इनके घेरे के माप एक जैसे कैसे हुए?
बिल्कुल हो सकते हैं। घेरे के माप की आकृति से कोई संबंध नहीं होता है। एक आकृति में तीन या तीन से ज़्यादा किनारे हो सकते हैं और सभी किनारों का नाप अलग-अलग हो सकता है। इसलिए अलग-अलग आकृतियों के घेरे का माप समान हो सकता है।
मैं ठीक से नहीं समझा।
देखो, मेरे पास एक ही माप की तीन पतली पतली लकड़ियाँ हैं। इन सभी की लंबाई एक ही है, पंद्रह सेंटीमीटर।
हाँ, इनकी लंबाई तो समान है।
अब मैं इनमें से एक लकड़ी को तीन हिस्सों में काट देता हूँ और इससे एक आकृति बना देता हूँ। ठीक ऐसे ही मैं दूसरी लकड़ी को चार हिस्सों में काट देता हूँ और इससे भी एक आकृति बना देता हूँ। और अंत में मैं इस तीसरी लकड़ी को पाँच हिस्सों में काट देता हूँ और इससे भी एक आकृति बना देता हूँ।
अब तुम्हारे सामने तीन ऐसी आकृतियाँ हैं जो समान लंबाई की लकड़ियों से बनी हैं। क्या तुम इनके घेरे की लंबाई बता सकते हो?
हाँ, ये तो बहुत आसान है। तीनों आकृतियों को बनाने के लिए 15-15 सेंटीमीटर लंबाई की लकड़ियों का प्रयोग किया है, इसलिए इनके घेरे की लंबाई भी एक समान होगी, यानी 15 सेंटीमीटर।
देखा तुमने, इन तीनों आकृतियों का आकार अलग-अलग है। इसके बावजूद इन सभी के घेरे की लंबाई समान है।
अब मैं समझ गया कि अलग-अलग आकृतियों के घेरे की लंबाई समान हो सकती है। इसके अलावा एक और बात मुझे समझ में आ गई।
क्या?
मुझे लग रहा था कि यदि किसी आकृति में किनारों की संख्या ज्यादा है तो उसके घेरे की लंबाई भी ज्यादा होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। इन तीन आकृतियों में किनारों की संख्या भी अलग-अलग है। इस आकृति में तीन किनारे हैं, इस आकृति में चार किनारे हैं, इस आकृति में पांच किनारे हैं, फिर भी सभी के घेरे की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर ही है।
यह तो तुम इन खेतों को देखकर भी पता लगा सकते हो। देखो, हमारे खेत में छह किनारे हैं, जबकि तुम्हारे चाचा के खेत में चार किनारे हैं। लेकिन दोनों खेतों के घेरे के माप एक ही हैं।
हाँ, इस बात पर मैंने ध्यान नहीं दिया। लेकिन क्या ऐसा संभव है कि कम किनारों की आकृति के घेरे की लंबाई ज्यादा हो और ज्यादा किनारे से बनी आकृति के घेरे की लंबाई कम हो?
हाँ, बिल्कुल संभव है। इसको भी एक प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। देखो, दो पतली पतली लकड़ियाँ लेते हैं, जो अलग माप की हों। छोटी वाली लकड़ी 10 सेंटीमीटर लंबी है और बड़ी वाली लकड़ी 15 सेंटीमीटर लंबी है। अब छोटी लकड़ी से छह टुकड़े काटकर एक आकृति बना लेते हैं और बड़ी लकड़ी से तीन टुकड़े काटकर एक आकृति बना लेते हैं। अब बताओ, इन दोनों में से किसके घेरे की लंबाई ज़्यादा है?
इस त्रिभुज आकृति के घेरे की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर है, जो इस छह किनारों से बनी आकृति के घेरे की लंबाई से ज्यादा है।
बिल्कुल सही। तो इसका मतलब यह हुआ कि किसी आकृति के किनारों की संख्या का उसके घेरे की लंबाई पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हाँ, अब मुझे समझ में आ गया। चलिए अब बाजार चलते हैं और खेतों के लिए तार खरीद कर लाते हैं।
आज आपने सीखा कि दो आकृतियों के आकार अलग-अलग होने पर भी उनके घेरे समान लंबाई के हो सकते हैं और किसी आकृति के किनारों की संख्या का उसके घेरे की लंबाई पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। ज्यादा किनारों वाली आकृति के घेरे की लंबाई कम किनारों वाली आकृति के घेरे की लंबाई से कम हो सकती है।